आदाब, नमस्कार, सत्य श्री अकाल। मैं हूं आपके साथ याह्या खान सोज़। आज की जो मैं घटना आपको बताने जा रहा हूं वो अपने इंडिया से नहीं, अपने हिंदुस्तान से नहीं, बल्कि अमेरिका के एक शहर से है, जिस शहर का नाम है लॉस वेगास। ये कहानी कम अज़ कम सात साल पुरानी है, लेकिन इस कहानी को जब आप सुनेंगे तो आप ख़ुद हैरत में हो जाएंगे कि लोग आखिर दौलत को पाने के लिए किस हद तक गिर जाते हैं और कितना दिमाग अपना चलाते हैं। अगर यही दिमाग एक सही तरीके से अपने पैसा कमाने में या फिर इज़्ज़त कमाने में लगाएं तो हो सकता है कि वो इस दिमाग का इस्तेमाल करने के बाद ठीक तरीके से अपने आप को उस मुकाम पर पहुंचा लें जिस मुकाम का वो ख्वाब देखते हैं। 2015 की सर्द रात थी और एक मिलियनर, एक अरबपति लड़का अपनी गर्लफ्रेंड को लेकर एक होटल में जाता है और वहाँ पर वो एक रात गुजारता है। उसी होटल के अंदर एक जैन नाम की महिला रहती है जिसकी उम्र लगभग 36 साल है। वो क्लीनर थी, यानी वो सफाई किया करती थी उस होटल की, तमाम रूम्स की सफाई किया करती थी। अगले ही दिन जैसे ही जैन इस मिलियनर के रूम में जाती है तो इस वक्त में ये मिलियनर और उसकी गर्लफ्रेंड नीचे नाश्ता करने के लिए पहुंच जाते हैं। जैन जैसे ही पहुंचती है तो वो होटल की सफाई कर रही होती है। जैन का शुरू से ही ख्वाब था कि मैं एक, काश मेरा पति बहुत ज़्यादा मालदार होता, अरबपति होता, मिलियनर होता और जो मेरी औलाद होती <clears throat> वो एक अच्छे घराने में होती। वहीं जैन इस वक्त में सफाई कर रही होती है और इस बातों को सोच रही होती है तो जैन की नज़र जो है टेबल पे रखे एक बैंक की स्टेटमेंट पर जाती है। जैसे ही बैंक की स्टेटमेंट पर जाती है तो जैन जैसी उस बैंक की स्टेटमेंट को देखती है तो वो समझ जाती है कि इस रूम में जो लड़का ठहरा हुआ है, रुका हुआ है, वो कोई और नहीं बल्कि एक बहुत मालदार शख्सियत है, एक मिलियनर है। फिर जिसके बाद फ़ौरन ही जैन अपने जहन के अंदर एक खौफनाक साजिश को बुन डालती है। वो सोच लेती है कि अगर मैं इस लड़के को किसी तरीके से फंसा लूँ तो फिर जिसके बाद मेरे जो ख्वाब है, यानी अमीर बनने का जो ख्वाब है, मैं बहुत जल्द से जल्द बन जाऊँगी। जैन सफाई कर ही रही थी तो वो उस रूम में एक डस्टबिन रखा था, उसमें वो देखती है तो वो झाँक कर जैसे ही देखती है तो उसके अंदर उसको एक यूज़ हुआ हुआ, एक इस्तेमाल हुआ हुआ कंडोम मिलता है। जैसे ही जैन इसको देखती है तो वो एक और साजिश अपने मनी मन में, दिली दिल में सोच लेती है। जैन उस कॉन्डोम को ले लेती है और लेने के बाद उसके अंदर जो इस लड़के का स्पर्म होता है उस स्पर्म को किसी तरीके से अपने अंदर दाखिल कर लेती है। फिर जिसके बाद वो कुछ वेट करती है तो उसको मालूम होता है कि वो प्रेग्नेंट है। फिर जिसके बाद जैन इंतज़ार करती रहती है। जैन को जब कुछ महीने गुजर जाते हैं तो एक लड़का होता है। फिर जिसके बाद जैन अपने पूरी तरीके से जो उसने साजिश को रचा था, सोचा था, अब वो अपने अगली जो चाल थी उसकी तरफ कदम उठाती है। जैसे ही वो कदम उठाती है तो वो फ़ौरन अदालत की तरफ रुख करती है, अदालत की तरफ जाती है और फिर जिसके बाद वो एक मुकदमा इस मिलियन के ख़िलाफ़ लिखवा देती है, अदालत से मांग करती है। फिर जिसके बाद ये अदालत जो है उस मिलियनर को नोटिस भेजती है कि तुम्हारे ख़िलाफ़ एक मुकदमा है, लिहाजा तुम्हें आना होगा। मिलियनर जैसे ही अदालत में पहुंचता है तो अदालत कहती है कि ये जो औरत है ये कह रही है कि ये तुम्हारे बच्चे की माँ है। जिसके बाद जैसे ही मिलियनर इस औरत को देखता है तो वो हक्का बक्का रह जाता है, उसके पैरों तले ज़मीन निकल जाती है। वो कहता है कि ये सब तो झूठ है, मैं इस औरत को जानता भी नहीं हूँ। फिर जिसके बाद ये महिला यानी जेन पूरे तरीके से दावा करती है कि इसी शख्स का मेरे पेट में बच्चा था, अब तीन साल गुजर चुके हैं, ये बच्चा जो है ये इसी का है। फिर जिसके बाद अदालत के हुक्म पर डीएनए टेस्ट कराया जाता है। डीएनए डीएनए टेस्ट होता है तो उसमें पता होता है कि ये जो बच्चा है ये वाकई इस मिलियनर का है। फिर जिसके बाद मिलियनर की चिंता और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। वो सोचता है कि मैं कभी इससे मिला भी नहीं हूँ, मैंने इसको कभी देखा भी नहीं है, आखिर ये कैसे इस बात का दावा कर रही है और ये डीएनए जो मैच हुआ है ये आखिर कैसे हो गया है। फिर जिसके बाद अदालत उससे कहती है कि इसके बारे में और ज़्यादा मज़ीद बताया जाए, तो वो महिला पूरी आप बीती यानी पूरी कहानी बताती है। यानी जो ये मिलियनर अपनी गर्लफ्रेंड को लेकर पहुंचता है, उसकी गर्लफ्रेंड को हटाकर वो ख़ुद को बता देती है जो इसकी गर्लफ्रेंड थी वो मैं थी, इसने मेरे साथ ऐसा सब कुछ किया था। फिर जिसके बाद पूरे तरीके से तहकीक हो जाती है तो अदालत उसको हुक्म देती है, यानी मिलियनर को हुक्म देती है कि तुम्हें 20 लाख डॉलर इस महिला को देने होंगे, क्योंकि तुमने इसे इसके बच्चे इसके बच्चे की पढ़ाई को तीन साल से दूर रखा है, लिहाजा तुम्हें 20 लाख डॉलर देने होंगे। फिर जिसके बाद ये महिला केस जीत जाती है और इसको ये रकम अदा करनी पड़ती है। फिर जिसके बाद ये जैन वहाँ से नौकरी छोड़ देती है और अपना एक नया बिजनेस स्टार्ट करती है। दोस्तों, कई लोगों का ये भी कहना है कि ये जो कहानी है ये मनगढ़ंत है और कई साइट्सों पर देखा गया है तो ये कहानी बिल्कुल सच्ची दिखाई जा रही है। आप इस कहानी के बारे में क्या कहना चाहते हैं, आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, किसी चीज़ पर हैरत हो या ना हो, लेकिन आपको जैन की जहन पर, जैन के दिमाग पर ज़रूर हैरत हुई होगी कि किस तरीके से इसने अपने जहन को चलाया, दिमाग को चलाया और किस तरीके से ये करोड़पति बन गई। आप पूरी घटना के बारे में क्या सोचते हैं, हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, इस घटना को सुनाने का उद्देश्य किसी का दिल दुखाना नहीं है, किसी को ठेस पहुंचाना नहीं है, बल्कि आप सभी को सचेत करना है। इसी के साथ मैं याह्या खान सोज़ आपसे इजाज़त लेता हूं। मैं फिर से हाजिर रहूंगा किसी सच्ची घटना के साथ, किसी सच्ची कहानी के साथ। मैं उम्मीद करता हूं आप जहाँ भी रहेंगे सुरक्षित रहेंगे, सावधान रहेंगे, अपना ख्याल रखेंगे, अपनी फैमिली का ख्याल रखेंगे। आदाब, नमस्कार, सत्य श्री अकाल, जय हिंद, जय भारत।